हेलो किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमने एक बार रोपाई कर दी उसमें मलचिंग पेपर नहीं लगा सके तो आप इस वीडियो में आ, सीखने को मिलेगा किस प्रकार से हमें मलचिंग पेपर लगाना है, वो भी हम आसान तरीके से लगाना दिखाएंगे। तो मैंने ये प्लास्टिक का मलचिंग पेपर लगा दिया है, वो भी वो कम समय में और ज़्यादा लेबर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ दो आदमी ही इसको लगा सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं। तो मेरी चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आपको वीडियो की जानकारी पहले तक मिलते रहेगी। तो किसान भाई क्या होता है, जब गर्मियों की सीज़न आती है तो क्या मलचिंग पेपर पहले फट जाता है, तो इसके बारे में मैं आज जानकारी देने वाला हूँ किस प्रकार से लगाने से हमें वो एक साल तक हमारा या दो साल तक भी हम प्लास्टिक को वापस लगा सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, आपको पूरी डिटेल से मैं जानकारी दूंगा और आपको समझ में आ जाएगा तो आप अच्छे से खेती कर पाएंगे। जो मैंने मलचिंग पेपर लगा दिया है, आप देख सकते हैं मैंने दोनों साइड लगा दिया है, वो भी कट करके। तो मैं इस वीडियो में आपको पूरे दिखाऊंगा किस प्रकार से हमें कट करना है और किस प्रकार से हमें मलचिंग पेपर लगाना है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों पुराना तरीका छोड़ो, नया तरीका अपनाओ, जिसमें बहुत अपना टाइम भी बचता है, जिससे हमारा लेबर भी बचता है और बहुत सारे फ़ायदे हैं। फोल्डिंग सिस्टम है, अंदर चाहे तो हम निकाल के खाद डाल के वापस बंद कर सकते हैं, जो पुराने में हम इसको नहीं कर सकते हैं। तो आज मैं जब हम मलचिंग पेपर ख़रीद के लाते हैं तो इस प्रकार से बीच में से हमें कट कर देना, वो भी अच्छी नाइस लेना, ताकि इसे जब काटे हम तो इस प्रकार से काट के जितना खींच सकते हैं खींच लेना, वापस हमें एक कट मारना, वापस ऐसे कट मारते जाना। इस प्रकार से मलचिंग पेपर दो निकलता जाएगा। तो आप ऐसा ज़रूर कर लेना, क्योंकि ऐसा ही करने से पूरा हम रोल को नहीं कटिंग सर कर सकते, फिर आधा आधा करके कटिंग कर सकते हैं, जैसे निकलते जाने का और नाइस से कट करके जाना, तभी आपको मलचिंग पेपर अच्छे से निकलेगा। तो इसको हम दो भाग में करके इस प्रकार से हमें दोनों साइड मलचिंग पेपर लगाना है। तो कैसे लगाना है इसको मैं आगे दिखाता हूँ। इस टेक्नोलॉजी में क्या होता है दोस्तों, उसमें लेबर भी बहुत नहीं लगता, सिर्फ एक लेबर ही अपना ये दो लेबर ही इसमें काम कर सकते हैं, वो भी आराम तरीके से, कोई इसमें झंझट नहीं रहता है और आप आसानी से लगाना सीख भी जाएंगे। थोड़ा ज़रूर वीडियो अंत तक देखना, आपको मैं पूरी डिटेल से बताना ताकि आपको समझ में आ जाए और आप भी इस प्रकार से मलचिंग पेपर लगाना सीख जाएंगे। जैसे दोस्तों क्या होता है, जब गर्मियों के सीज़न में इतना तेज़ धूप लगता है जिससे हमारा प्लास्टिक तुरंत फट जाता है, तो हम क्या करते हैं, जब तक बारिश नहीं आती, जैसे जैसे खरपतवार उग जाते हैं बाद में हम लगा देते हैं, जिससे हम दो साल तक भी अपना मलचिंग पेपर अच्छे से दोबारा यूज़ कर सकते हैं, अपना कोई झंझट नहीं। तो इस प्रकार से एक तरफ मिट्टी डालना, थोड़ा प्लास्टिक खींच के दूसरी ओर मिट्टी डाल देने का, ताकि अपना मलचिंग पेपर इस प्रकार से हम लगा देंगे।
तो आप जिस तरह से मलचिंग पेपर के यूज़ करते हैं तो उसको दो हिस्सों में काट लेना और इस प्रकार से आप दोनों तरफ जो बीच में थोड़ा गैप रखना, जैसे हम उसमें खाद भी डाल सकेंगे। और जैसे बारिश का सीज़न रहता है तो इस प्रकार से गीला मिट्टी रहता है, वहीं ऊपर थोड़ा थोड़ा रखते जाने का जो मैंने पूरा रख दिया आपको मैं बताना चाहता हूँ। मैं पूरे एक एकड़ में मैं इसी प्रकार से बारिश के सीज़न में जब थोड़ा सा बरसात कम होता है तो मैं इसी प्रकार से लगा देता हूँ ताकि हम मलचिंग पेपर भी लॉन्ग टाइम तक चला सके और लेबर भी का भी बचत हो जाएगा। तो किसान भाइयों, वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप ज़रूर बताना और मेरे चैनल पे ऐसी जानकारी मिलती रहेगी, इसके लिए मैं कहता हूँ आपको भी सीखना मिलेगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।